हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, जब एक बच्चा छोटा रहता है तो वह कहता है कि जब वो बड़ा हो जाएगा, जब वो स्कूल जाने लगेगा, तब वह खुश रहना शुरू करेगा, तब उसे खुशी मिलेगी। लेकिन यह बच्चा जब स्कूल जाने लगता है, स्कूल का जो प्रेशर रहता है उसको झेलने लगता है, तो उसे खुशी नहीं मिलती है। तब वो कहता है कि जब वो कॉलेज में चला जाएगा तब उसे खुशी मिलेगी, क्योंकि कॉलेज में एक फ्री लाइफ होता है और बहुत ही आसान लाइफ होता है, तब वह खुश रहना शुरू करेगा। लेकिन ये बच्चा जब कॉलेज में आ जाता है तब उसे खुशी नहीं मिलती है। तब वो कहता है कि जब उसे अच्छी सी नौकरी मिल जाएगी, जब वो पैसा कमाने लगेगा, तब वह खुश रहना शुरू करेगा, तब उसे खुशी मिलेगी। इस आदमी को जब नौकरी मिल जाता है, पैसा कमाने लगता है, तो बहुत सारे प्रेशर आ जाते हैं और उस झमेला में वह फंस जाता है, उसे खुशी नहीं मिलती है। तब वो कहता है कि जब इसकी शादी हो जाएगी, एक अच्छी बीवी आ जाएगी, तब वह खुश रहना शुरू करेगा, तब उसको खुशी मिलेगी। लेकिन जब शादी हो जाती है, बीवी आ जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, तो वो संसार के इस चक्कर में पड़ जाता है और तब भी उसे खुशी नहीं मिलती है। तब वो कहता है कि जब उसके बच्चे बड़े हो जाएंगे, सेटल्ड हो जाएंगे, तब उसे जाके खुशी मिलेगी, तब जाके उसके उसे शांति मिलेगी। बच्चे बड़े हो जाते हैं, सेटल्ड हो जाते हैं, फिर भी उसे खुशी नहीं मिलती है। तब ये आदमी कहता है कि जब मैं रिटायर हो जाऊंगा नौकरी से, नौकरी का जो झमेला है, प्रेशर है, जब इससे दूर आ जाऊंगा घर में बैठ के, तब मुझे शांति मिलेगी, तब मुझे खुशी मिलेगी। लेकिन जब ये रिटायर हो जाता है तब भी इसे खुशी नहीं मिलती है और वो जब अपने जीवन को देखता है तो देखता है कि पूरी लाइफ बीत गई, वह बच्चा से जवान हुआ, जवान से बूढ़ा हुआ और पूरी लाइफ बीत गई, लेकिन उसे खुशी नहीं मिला। तो दोस्तों, अगर आप इस तरह से सोचेंगे कि मुझे जब यह मिल जाएगी, जब मैं ये अचीव कर लूँगा तब खुश हो जाऊँगा या तब खुश रहूँगा, तब आपको खुशी कभी नहीं मिलेगी। खुशी मिलने के लिए आपको हर एक moment, this is the moment to enjoy, इस मोमेंट को आपको एंजॉय करना है, इस पल को आपको एंजॉय करना है। ये पल अगर निकल गया तो बाद में खुशी फिर नहीं आती है। इसलिए दोस्तों, कभी कोई इस तरह का आप कभी मत सोचिए कि ये हो जाएगा तब आपको खुशी मिलेगी, क्योंकि तभी आपको खुशी कभी नहीं मिलेगी अगर आप इस वक्त को, this moment को एंजॉय नहीं करते हैं। तो enjoy this moment and be happy in life.